एलो फ्रेंज वेल्कम बैक टू मनझुलास रेशिपी सर्दियां आ गई है और सर्दियों में मार्केट में बहुत सारी हरी सब्जियां आ गई हैं और उनमें से एक मेथि है मेथि बहुत जाज़ा टेस्टी होती है तो आज हम मेथि की पूरियां बनाएंगे तो मैंने मेथि ले ली है एक गड़ी उसको दो कर साफ करके और मैं उसे बारिक कट कर लूँगी देखे मैंने काट ली है अब मैं एक कटोरी गेहूं काटा लूँगी उसमें हम नमक मिलाएंगे स्वाद नुसार हल्दी डालेंगे आदा चम्मच और आदा चम्मच अमचूर लाल मिर्च कश् पूरी बनने वाली हैं बहुत टेस्टी लगती है नॉर्मल पूरी तो हम खाते हैं लेकिन इसमें मसाले मिला लेते हैं तो इसका टेस्ट और भी बढ़िया हो जाता है तो पहले हम इसे सिरफ आटे में गूंदेंगे मेथी में जो भी पानी होगा वो लग जाएगा उसके ब दसमेट हो गए हैं आटा बिलकुल अच्छा हो गए है सॉफ्ट हो गए है सॉफ्ट आटा है इसके पूरियां बहुत अच्छी बनेंगे अब हम लोई टोल लेंगे छोटी छोटी पूरी के लिए जितनी होती है हम सारी ऐसे ही लोई बना लेंगे यह आराम से बन जाती है मे सान हो सुकाथ लगा के भी में अब अले देखेंगे हम यह तेल को तेल गरम होने चाई तो उसको वमने चैक के लिए हुआ है तेल हमारा गरम हो गया हमे इसमें पोरियां डालके जैसे नॉर्मल पूरी स county सेकर वैसे ही हम इसको सेखेंगे पहले हम आज थोड़ा तेज रखेंगे जब हम पूरी डालेंगे और जब हम पूरी को जब हो सिखने लगेगी तो हम आज उसकी हलकी कर लेंगे पस ऐसे करके दबा दबा के हम सारी पूरियां सेख लेंगे यह बहुत खसता करारी बहुत बढ़िय पूरी बनती है and इसके साथ हम बिना सब्जी के संग भी हम लिसको खा सकते हैं सफ चाई के साथ हम इसको खा सकते हैं मठ्री की तरह भी खा सकते तो ऐसे में सारी पूरी एंतना जोघaggio और सर्दियों के और भी रेसिपी देखने के लिए आप मेरे चैनल को सस्क्राइब कीजिए देखे कितने अच्छी फूल गई और ऐसे ही सारी मेठी के पूरियां हम सेख लेंगे देखे बन गई बस जट पट रेसिपी है छोटी रेसिपी है आप इसको पूरा देखेगा मेठी के पूरी हमारी त्याहर है मैं अभी आपको एक टोड़के भी दिखाती हूं कि वह कितने अच्छी बनी है अंदर से पूरी मेठी हमने थोड़ा ज्यादा डाली है इसलिए बहुत अच्छा इसका स्वाद आया है तो आप एक बार ज़रूर इसको ट्राइए करें सर्दियों में मेठी की पूरियां आपको बहुत पसंद आएंगी थैंक्यू फॉर वाचिंग